नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो ये देखिए अभी साढ़े दस बज गया है सुबह के और सिद्धार्थ जा, जा रहा है अभी नहाने के लिए। हाथ नहीं घुसा मुँह में। अभी ये नहाने के लिए तैयार हो गया है। जाएगा नहाने? अभी मम्मी जी सिद्धार्थ को इसको पहले नहाने के बाद जो है मम्मी जी मैं कोई नहीं नहाई हूँ अभी, फिर एक एक करके जो है नहाऊंगी। तो ये नहाने में तो रोएगा नहीं बिल्कुल भी। रोएगा क्या? ठंड लग रहा है, धूप भी है इसलिए छत पर नहा देंगे। छत पर ही सिद्धार्थ को नहाते हैं क्योंकि छत पर धूप रहता है अच्छा सा। <laughs> अब ये बड़ा हो रहा है थोड़ा थोड़ा <laughs> और बदमाश भी हो रहा है। बदमाश भी हो रहा है ना तुम? बदमाश भी हो रहा है बहुत ज़्यादा। ये जीभ निकालने सीखा है, क्या क्या करने सीखा है अभी।
तो ये देखिए सिद्धार्थ नहा रहा है और नहाने में बिल्कुल भी नहीं रोता है। थोड़ा सा मुंह में, जब इसके मुंह में साबुन लगाते हैं तभी थोड़ा सा रोता है, नहीं तो ये नहीं रोएगा। और देखिए <laughs> ये ना तो इस तरह करके नहा देते हैं और छत पर ही नहा देते हैं क्योंकि धूप अच्छा सा रहता है और एक बाल्टी पानी में इसका हो जाता है नहाना। तो ये देखिए ये ये अब रोएगा, थोड़ा सा रो रहा है अभी क्योंकि इसका मुंह में मैं साबुन लगा रही हूँ और मैं भी हेल्प कर रही हूँ क्योंकि इस टाइम पे मतलब मम्मी जी पकड़ कर रखे रखे हैं और मैं जो है उन अच्छे से <laughs> माथा में साबुन देकर मुंह में भी साबुन लगा दी था। तो अभी इस टाइम पे ही थोड़ा सा रोया था, फिर जो है जल्दी से ही चुप भी हो जाता है। <laughs> जैसे इसका मुंह धो देते हैं फिर चुप हो जाता है। तो आप जैसे कि ठंड कम हो गया है तो सिद्धार्थ को हम लोग एक दिन छोड़ छोड़ कर नहा रहे हैं अभी। और जैसे और थोड़ा ठंड कम हो जाएगा, जैसे कि मतलब गर्मी आ जाएगा तो इसको मैं रोज़ नहा दूंगी क्योंकि ये पाँच महीना का हो गया है। तो आप रोज़ भी नहा नहाएंगे तो कुछ मतलब नहीं होगा। तो और बच्चा को जैसे गर्मी में रोज़ नहाना ही अच्छा है। और अब इसका जैसे कि जल्दी जल्दी नहा देंगे तो आदत भी हो जाएगा। और इधर देखिए सिद्धार्थ का नहाना जो है हो गया है, नहा लिया है।
कैसा लगा नहा कर तुमको? कैसा लगा? अच्छा लगा ना? ठंडा कम हो गया है। सिद्धार्थ अब जाएगा तेल लगाने के लिए। कैसा लगा सिद्धार्थ नहाने के बाद? कैसा लगा? नहा लिया, थोड़ा सा रोया था, थोड़ा सा, नहीं तो नहीं रोता है।
और अभी हो रहा है इवनिंग के टाइम और अभी मैं <laughs> शाम के नाश्ता बनाने जा रही हूँ। तो देखिए आज मैं कुछ नया रेसिपी बनाऊँगी और आप लोग से शेयर भी करूँगी। तो ये देखिए ये इतना सूजी है, सूजी लगभग 200 ग्राम तक है और इसमें मैं गुनगुना पानी डाल रही हूँ। तो ये ना अभी जैसे गर्म पानी में इसमें डाली तो ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा हो जाएगा फूल के। तो ये देख सकते हैं मैं थोड़ा सा पानी देकर इसी तरह मिक्स कर रही हूँ और देख सकते हैं कितना ज़्यादा हो गया फूल के। और यहाँ पर कुछ मैं शॉपिंग की थी जो मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। तो ये सारे शॉपिंग जो है मैं अमेज़ोन से की हूँ और ये पहला जो है ये कुर्ती है और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है तो मैं ली थी। और ये पिंक कलर का है और इसमें देख सकते हैं डिज़ाइन में बटन दिया हुआ है और एक्स्ट्रा बटन भी दिया गया है और ये काफ़ी ज़्यादा लेंथ है और लॉन्ग कुर्ती है। तो देखिए इसका डिज़ाइन कितना अच्छा लग रहा है और इसमें पूरे कुर्ती में जो है फ्लावर का डिज़ाइन किया हुआ है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, राउंड नेक का है। तो ये कुर्ती मैं मंगाई थी। और सेकंड ये देखिए ये मैं अपने लिए एक मंगलसूत्र मंगाई हूँ क्योंकि अब त्यौहार आ ही रहा है तो फिर मंगलसूत्र पहनने के लिए। तो ये देखिए मंगलसूत्र काफ़ी ज़्यादा सुंदर है और मैं अपने से ही मंगाई हूँ। और इसका इसका लोकेट का डिज़ाइन आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सुंदर है और छोटा सा है और मुझे <laughs> पसंद था तो फिर मैं मंगा ली हूँ। और देखिए बिल्कुल भी ये गोल्ड का जैसे लग रहा है और साड़ी के साथ बहुत बहुत सुंदर लगेगा। तो ये मेरा मंगलसूत्र और लंबा भी है तो मुझे <laughs> मैं ली थी अपने लिए। और इसके बाद जो मैं <laughs> ली हूँ जो मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत था, मैं चूड़ी ली हूँ, देख सकते हैं। और चूड़ी इस तरह का पैकेटिंग के साथ आया है और जैसे कि अमेज़न से कुछ भी आता है तो उसका पैकेटिंग बहुत ही अच्छा रहता है ताकि वो मतलब ख़राब ना हो, कहीं से भी टूटे ना। तो देखिए इस तरह का प्लास्टिक, कितना लंबा प्लास्टिक में ये पैक होकर आया है। और ये पूरे चूड़ी जो है मैं देखिए पूरे बारह पीस मतलब बारह कलर का है। और देखिए इस तरह कितना प्यारा कलर है, सारे कलर बहुत ही अच्छा है। तो मैं पहनकर दिखा रही हूँ, ये मेरा ही साइज़ है। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है पूरे, मतलब एक दर्जन दर्जन करके बारह दर्जन है ये चूड़ी। और मतलब एक सेट ये रहेगा तो फिर कोई भी साड़ी में आपको पहनने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगा। आपका कुछ भी कलर का आप साड़ी पहनी है, लेकिन होता है ना जी साड़ी इस कलर का है लेकिन चूड़ी नहीं है। तो देखिए हम ये चूड़ी से कलर जो है छुटा कर भी नाखून से देख रहे थे लेकिन बिल्कुल भी नहीं निकल रहा था। और ये बहुत प्यारा प्यारा कलर है सारे कलर। तो मैं मंगाई हूँ ताकि मुझे साड़ी पहनने के टाइम और चूड़ी के <laughs> लिए सोचना ना पड़े। तो ये देखिए पूरे मैं ये एक पैकेट तो खोली थी तो <laughs> अच्छे से नहीं पैक कर पाई और एक पैकेट देखिए कितना अच्छे से वहाँ से पैक होकर आया है। और और यहाँ पर देखिए जो मैं <laughs> अपने लिए सैंडल मंगाई हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत था इस तरह की सैंडल का। तो ये देखिए ये सैंडल कितना अच्छा है, मैं अपने पसंद से मंगाई हूँ। और ये पूरे सैंडल जो है वाटरप्रूफ है और इतना ज़्यादा हल्का है, मतलब पहनने में बिल्कुल भी आपको लगेगा ही नहीं आप सैंडल पहने हैं। और स्टाइलिश भी है। तो देखिए इस तरह का बेल्ट लगा हुआ है, क्योंकि आप अगर कहीं जाते हैं जल्दीबाजी में तो पहनकर ज़ोर से चल भी सकते हैं। और ये चप्पल पहनने से आप पूरे कंफर्टेबल लगेंगे, क्योंकि ये बहुत ही हल्का है। और देखिए उस तरह का जो है गोल गोल मतलब दिया गया है ताकि आप कहीं से भी स्लिप ना हो जाएं। और सेकंड प्रोडक्ट जो है ये मेरे हस्बैंड का है, ये अपने लिए मंगाए हैं। और ये स्लीपर जो है ये स्पार्क कंपनी का है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और सॉफ्ट है, देख सकते हैं। और ब्लैक और रेड <laughs> कलर में कितना अच्छा लग रहा है। और ये स्लीपर इन्होंने घर पर पहनने के लिए लिए हैं। और ये सारे प्रोडक्ट मैं अमेज़न से मंगाई हूँ। अगर आप सबको मेरा प्रोडक्ट्स अच्छा लगा तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे प्रोडक्ट्स का लिंक है, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं, मेरे लिंक के थ्रू ले सकते हैं। और यहाँ पर मैं सूजी को मतलब सेट होने के लिए एक घंटा तक तो छोड़ दी थी। और अभी देखिए आ, आकर मैं देख रहे हैं तो कितना ज़्यादा फूलकर हो गए हैं, क्योंकि इस पतली पे तो अब अच्छे से मिक्स भी नहीं होगा। तो फिर मैं एक मतलब बड़ा कढ़ाई में ले लिए हैं और इसी में सारे जो जो मुझे इसमें डालना है इसी में डालकर अच्छे से घोल लूँगी। तो जैसे कि मुझे अब घोलना है तो इतना छोटा पतली में तो होगा नहीं। और इधर मैं दो प्याज पारी पारी से काट कर रख ली थी और दो दो हरा मिर्च है जो छोटा छोटा करके मैं काट ली थी और एक इसी में मैं डाल दी। उसके बाद जो है मसाला में नमक अपने हिसाब से डालूँगी और इसी में ज़्यादा कुछ नहीं लगता है। हल्दी आप दे सकते हैं अपना पसंद, नहीं भी दे दे सकते हैं, क्योंकि इसमें ना देने से फिर चिला जो है मैं चिला बनाऊंगी तो फिर चिला सफ़ेद दिखेगा। और थोड़ा सा मैं जीरा पाउडर दी, दे दी हूँ। और हल, हल्दी अपने मतलब अपने पसंद से दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, क्योंकि <laughs> ये सूजी का जो चिला है ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और इसको मतलब जितना पतला से आप घोल सकते हैं, मतलब जितना पतला बनाकर आप <laughs> चिला बना सकते हैं उतना ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए ये जो मिक्स करने वाला है तार, तो इसी से मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, क्योंकि सूजी इतना देर तक मैं कम मतलब हाँ गर्म पानी में मैं सान के रख दी थी। तो अभी जैसे कि अच्छे से इसको मिक्स करना ही है। तो <laughs> मुझ मैं और थोड़ा सा नमक डाली, क्योंकि मुझे लगा जैसे पहले तो कम था, जैसे मैं पानी देकर इसको घोलने लगी तो उसी तरह ये देखिए <laughs> जितना मतलब ज़्यादा ही होने लगा। तो फिर थोड़ा सा और मैं ऊपर से नमक डाल दी। और ये देखिए इतना <laughs> सारा मतलब थोड़ा सा सूजी का कितना ज़्यादा बन गया है ना।
इसमें बहुत ज़्यादा <laughs> मतलब चिला जो है बन जाएगा। और इस तरह करके मैं चिला एक एक करके बना लूँगी और नाश्ता सबको देते जाऊँगी। और ये सूजी का चीला आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। और जितना पतला इसको बनाने सकिएगा उतना अच्छा, ज़्यादा अच्छा लगता है। तो <laughs> मैं देखिए इस तरह करके बना रही हूँ। और और सूजी का चिला मैं पहले भी बनाई थी, लेकिन कभी आप लोग से शेयर नहीं की थी, तो <laughs> आज मैं सोच रही हूँ बना बना ही रही हूँ तो फिर आप लोग से भी शेयर कर रही हूँ, ताकि अगर आप सबको भी अच्छा लगे तो बनाकर देखिएगा बनाने में क्या है, क्योंकि ज़्यादा <laughs> इसमें ज़्यादा झंझट है भी नहीं। और ये देखिए ये चिला मेरा थोड़ा सा जल गया था, थोड़ा सा बस। <laughs> मैं शायद मैं सिद्धार्थ की तरफ देख रही थी, मेरा ध्यान इधर था, तो मैं टाइम से इसको पलटे नहीं तो फिर ये थोड़ा सा चिपक मतलब चिपक गया, नहीं तो फिर <laughs> सारे चिला जो है बहुत ही अच्छा सा अच्छा से बना था। और ये देखिए ये पूरी तरह से पक गया है। अब मैं <laughs> एक एक करके बनाते जाऊंगी। तो अभी कोई मतलब किसी को नहीं दिए हैं, मम्मी जी यहीं पर किचन में है सिद्धार्थ के साथ, तो मम्मी जी को एक मैं देकर मतलब दे रही हूँ। पहले बोल बोल रही एक खाकर देखिए कैसा बना है, उसके बाद फिर और <laughs> बनाते मतलब बनाते जाऊंगी और देते जाऊंगी। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। आप सबको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।